जंगल में बरसात हुए काफी दिन बीत गए थे और सब पक्षी दाने और पानी ना मिलने के कारण बहुत दुखी थे। और फिर ऐसे ही एक दिन चिड़िया बहुत घबराई हुई कौवे के पास जाती है। कालू भैया, आखिर कब तक हम इंतजार करेंगे बरसात का? अब तो हर दिशा में सूखा होने लगा है और पक्षी बहुत परेशान हैं।
लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं, बस यही कि अब बरसात का ही इंतजार करें।
ऐसे हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहने से कुछ नहीं होगा।
तो फिर तुम ही बताओ क्या करें?
हम बादलों के पास जाते हैं और उनसे बरसात ना होने का कारण पूछते हैं।
अगर ऐसा है तो मैं चलता हूँ तुम्हारे साथ, लेकिन हम पहले सब पक्षियों को इकट्ठा करके बता दें, रास्ता बहुत खतरनाक है, इसलिए बाकी पक्षियों को बताकर जाना चाहिए, उन्हें पता तो हो हम किस दिशा में गए हैं।
मैं अभी सब पक्षी इकट्ठे करती हूँ। और फिर चिड़िया सब पक्षियों को इकट्ठा करती है और उन्हें सारी बात बताती है।
पक्षियों, हम पूर्व की तरफ जाएंगे बादलों के पास, अगर कल तक वापस ना आए तो हमारी खबर भी ले लेना।
और फिर ऐसा कहते हुए मीनू चिड़िया और कालू कौवा वहां से चले जाते हैं। वो उड़ते उड़ते बहुत दूर निकल जाते हैं और थोड़ा आराम करने के लिए एक पेड़ पर बैठ जाते हैं। कालू, आगे के रास्ते का पता है तुम्हें?
चिड़िया, मुझे जंगल के तमाम रास्तों का अच्छे से पता है, लेकिन मुझे रात में ठीक से नजर नहीं आता।
तो फिर हम ऐसा करते हैं, हम रात यहीं गुजारते हैं, ये जगह ठीक है और सुरक्षित भी।
हाँ, ये ठीक है।
और फिर कालू कौवा और मीनू चिड़िया वहीं रात गुजारते हैं। और फिर सुबह होते ही वो अगले सफर पर बादलों की तरफ निकल जाते हैं।
चिड़िया, मैं कुछ भूल रहा हूँ, हमें किसी से पूछ लेना चाहिए।
और फिर उन्हें एक कबूतर बैठा हुआ दिखाई देता है। वो कबूतर के पास जाते हैं। कबूतर भैया, हमें पहाड़ों के पार बादलों से मिलने जाना है, क्या हम ठीक दिशा में जा रहे हैं?
तुम बिल्कुल ठीक दिशा में हो, लेकिन क्या काम पड़ गया आपको बादलों से? हमारे जंगल में बरसात हुए बहुत समय हो गया है, हमने बादलों से यही कहना है कि हमारे जंगल में बरसात कर दें।
और फिर वो दोनों वहां से उड़ जाते हैं। जल्द ही वो दोनों उड़ते उड़ते पहाड़ों के पार पहुंच जाते हैं। वो देखो कालू भैया, बादल मिल गए।
चलो जल्दी से उनके पास जाते हैं।
बादल भैया, आप सोए हुए हो?
हाँ, कोई काम था? नहीं, बस सोए ही थे। तुम कौन हो?
मैं मीनू चिड़िया हूँ और ये कालू कौवा। हम पश्चिम वाले जंगल से आए हैं और बहुत मुश्किल से ढूंढा है आपको।
क्यों, मुझसे क्या काम था तुम्हें?
हमारे जंगल में बरसात हुए बहुत समय गुजर गया है, दाना और पानी दोनों खत्म हो गए हैं, पक्षी बहुत परेशान हैं। आप हम पक्षियों पर दया करो और हमारे जंगल में बरसात कर दो। मैं तुम्हारी बहुत इज्जत करता हूँ, तुम दूर से आए हो, लेकिन बरसात मैं कैसे करूँ? मेरा तो अपना शरीर खत्म होने को है। हवाओं के दोष पर उड़कर हमने आना होता है, लेकिन अब न जाने क्यों हवाएं चलती ही नहीं। तुम ऐसा करो, हवाओं के पास जाओ कि वो आए और हमें उड़ा ले जाएं। हम तो तैयार हैं बरसात करने के लिए।
लेकिन बादल भैया, हमें हवाओं की रानी कहाँ मिलेगी?
थोड़ा आगे जाओ और सामने पुराने जंगल के पास ही तुम्हें मिल जाएगी हवाओं की रानी, बस जल्दी से उसे ले आओ।
और फिर कौवा और चिड़िया हवाओं की रानी के पास चले जाते हैं। वो जल्द ही बादल की बताई हुई जगह पर पहुंच जाते हैं और वहां उन्हें हवाओं की रानी भी मिल जाती है। आओ भी पक्षियों, कहाँ जा रहे हो?
हम आपके पास ही आए हैं हवाओं की रानी।
क्या हुआ? हम गए थे बादलों के पास कि वो हमारे जंगल में बरसात करें। बहुत सूखा चल रहा है हमारे जंगल में, लेकिन बादल राजा कहता है कि हम आपसे कहें कि उसे उड़ा कर ले जाए। वो तो तैयार है, बस आप ही नहीं जा रही उसे उड़ाने के लिए।
हम्म,
तो ये बात है, क्या करूं मैं? तुम देख रहे हो इस जंगल में कितने थोड़े पेड़ बाकी बचे हैं। हम हवाओं का जीवन इन्हीं पेड़ों से ही तो है। अगर ये पेड़ नहीं तो हम भी नहीं। आप दोनों पेड़ के पास जाओ और उनसे पूछो कि वो क्यों इतने थोड़े रह गए हैं। वो हमें शक्ति दे उड़ने की, तो फिर ही हम बादलों को लेकर जाएं। और फिर चिड़िया और कौवा पेड़ के पास चले जाते हैं और उसे सारी बात बताते हैं।
हम भी बहुत दुखी हैं, हमारे बस में कुछ नहीं। हर रोज इंसान आते हैं और हमें काट कर ले जाते हैं। हम बहुत तेजी से कम हो रहे हैं, इसलिए हम हवाओं को शक्ति नहीं दे सकते कि वो बादलों को उड़ा ले जाएं। वो देखो इंसान कैसे बुरी तरह काट रहे हैं हमें। आप दोनों जाओ और रोको उसे, फिर ही हम हवाओं को शक्ति दे पाएंगे।
और फिर चिड़िया और कौवा इंसान के पास चले जाते हैं।
ठहरो चिड़िया, होशियार रहना, इनके पास बंदूक और तीर कमान भी होते हैं। ऐसा ना हो कि ये इंसान हमें ही मार गिराए। मेरा तजुर्बा है इंसानों से मिलने का, मैं थोड़ा दूर रहकर ही बात करता हूँ।
हाँ कौवे भैया, आप करो बात इस इंसान से कि वो क्यों पेड़ काट रहे हैं। और फिर कौवा इंसान के पास जाता है।
थक गया हूँ, थोड़ा आराम करता हूँ।
इंसान, ए इंसान। कौन? कौवे, क्या तुम मुझे आवाज दे रहे हो? हाँ ए इंसान, मैं ही हूँ। आप ये पेड़ क्यों काट रहे हो? हमारे जंगल में बरसात नहीं हो रही। बादल कहते हैं हवाओं को लाओ और हवाएं कहती हैं कि इंसानों को रोको कि पेड़ ना काटें, फिर ही हम बादलों को उड़ा पाएंगे। कालू कौवे, क्या तुम्हारे कहने पर मैं रुक जाऊंगा? ऐसा सोचना भी ना। जाओ और भाग जाओ यहाँ से। अगर तुमने हमारी बात ना मानी तो हम राजा के पास जाकर तुम्हारी शिकायत करेंगे। हा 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 हा, जाओ जाओ, राजा भी फारग ही बैठा है कौवे की बात सुनने के लिए।
और फिर चिड़िया और कौवा सीधे राजा के पास जाते हैं। राजा जी, हम बहुत दूर से आए हैं, हमारे जंगल में बरसात नहीं हो रही। और फिर वो राजा को सारी कहानी सुनाते हैं।
राजा जी, बरसात आप इंसानों के लिए भी इतनी ही जरूरी है जितनी हमारे लिए। आप रोको इंसानों को पेड़ काटने से, फिर ही बरसात होगी और हमारे जीवन में खुशियां आएंगी। कौवे, तुमने ठीक कहा, मैं आज ही सब इंसानों को पेड़ काटने से रोक देता हूँ।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमेशा राजा बने रहो और खुश रहो। और फिर राजा एक सिपाही को कौवे और चिड़िया के साथ भेजता है, जो इंसान को पेड़ काटने से रोक देता है। और फिर चिड़िया और कौवा सीधे हवाओं की रानी के पास जाते हैं। हवाओं की रानी, हमने राजा से कहकर रोक दिया है इंसानों को पेड़ काटने से।
मुझे पता चल गया है और आज मैं बहुत खुश हूँ। चलो मेरे साथ, मैं ले चलती हूँ बादलों को उड़ाकर।
और फिर वो सीधे बादलों के पास जाते हैं। हवाओं की रानी को देखकर बादल भी बहुत खुश हो जाते हैं।
चिड़िया और कौवे, जो काम तुमने किया है ये बहुत मुश्किल था। अगर हर पक्षी की सोच ऐसी हो जाए तो तुम्हारे जीवन में कभी दाने और पानी की कमी ना होगी। चलो अब मेरे साथ।
और फिर हवाओं की रानी बादल राजा को लेकर उड़ती है। चिड़िया और कौवा बादल को अपने जंगल की तरफ ले जाते हैं। चिड़िया और कौवा तेज उड़ते हुए पहले ही अपने जंगल पहुंच जाते हैं और सब पक्षियों को बताते हैं कि बादल आ रहे हैं, अब बरसात होगी। सब पक्षी बहुत खुश हो जाते हैं। और फिर बादल जोर से गरजता है और बरसात शुरू हो जाती है, जिससे पूरा जंगल, पेड़, पक्षी सब खुश हो जाते हैं। और फिर थोड़ी देर बाद बारिश रुक जाती है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद बादल राजा जी, आपने हमारे कहने पर इतना सफर किया।
अब अगर इंसान पेड़ काटने से रुके रहे तो तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी।
हाँ बादल भैया, राजा कह रहा था कि वो अब किसी इंसान को पेड़ काटने नहीं देगा।
चिड़िया, सच पूछो तो धन्यवाद तुम्हारा और कौवे का, जिन्होंने हमें नया जीवन दिया। अगर तुम ना आते तो हमारा वजूद बस खत्म होने ही वाला था।
और फिर बादल वहां से चला जाता है और सब पक्षी खुशी-खुशी अपनी जिंदगी गुजारते हैं।